इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ की प्रश्नावली 13.4 करेंगे। इस पूरी प्रश्नावली में नौ क्वेश्चन हैं और सभी को हम इस वीडियो में करेंगे। लेकिन पहले मैं आपको जल्दी से इस प्रश्नावली में यूज़ होने वाले फॉर्मूले समझा देता हूँ। देखो, ये जो पूरी प्रश्नावली है ये गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल पर आधारित है। तो गोला क्या होता है? देखो, ये जो आकृति है ये गोला है जिसको जैसे बॉल होती है, है ना, जैसे हमारी क्रिकेट की, फुटबॉल की जो बॉल होती है वो है ये। इसको आप वृत्त मत समझना, ये गोला है। और इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल, यानी अगर आपको बाहर से इसको पेंट करना होगा तो कौन, कितना एरिया, कितना क्षेत्रफल बाहर से कवर होगा, वो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल हो गया। तो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा फोर पाई आर स्क्वायर, ये याद रखना, ठीक है। इसको याद रखने का मैं आपको एक आसान तरीका बता देता हूँ कि जो वृत्त है, आप जानते हैं ना वृत्त, तो ये समझो कि चार वृत्त मिलकर एक गोला बना देते हैं, ये आप समझ लो। एक वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, तो चार वृत्त का क्षेत्रफल होगा फोर पाई आर स्क्वायर, ये आप याद रखना, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा आपके पास क्वेश्चन आते हैं अर्धगोले पर आधारित। तो अर्धगोला होता है, तो यहाँ पर आप ये आकृति देख सकते हैं, ये एक अर्धगोला है और जो ये पूर्ण गोला हमारे पास था इसकी त्रिज्या ये आर थी, ठीक है। जो अर्धगोला है इसकी भी त्रिज्या आर है और ये यहाँ से भी आर है। देखो त्रिज्या तो हर तरफ से एक जैसी होती है ना, तो ये भी जैसे ये भी आर है, तो ये हर तरफ से इक्वल होगा। अब देखो जहाँ तक ये गोले की बात थी तो आप गोले की आकृति देख सकते हैं, ये हर तरफ से ये वक्र है। इसी वजह से यहाँ पर आपने फॉर्मूला देखा होगा कि वक्र पृष्ठ नहीं लिखा है, क्योंकि ये हर तरफ से वक्र ही है। यानी जब हम गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात करते हैं तो हम एक तरफ से वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल की ही बात करते हैं यहाँ पर, तो वो अंडरस्टूड सी बात है कि वक्र पृष्ठ ही है ये, ठीक है। लेकिन जहाँ तक अर्धगोले की बात है, इसका वक्र पृष्ठ अलग होता है और कुल पृष्ठ अलग होता है, क्योंकि आप अगर इस हिस्से पर गौर करें तो ये वक्र है, लेकिन अगर आप ये वाला हिस्सा देखें ये वक्र नहीं है, यानी ये मुड़ा हुआ नहीं है, ये समतल है। इसी वजह से अर्धगोले में अलग-अलग फॉर्मूले होते हैं दो। तो अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, जो इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो पूरे गोले का आधा हो जाता है, आप देख सकते हैं बिल्कुल। तो ये है टू पाई आर स्क्वायर. लेकिन जब हम इसके कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात करेंगे उसमें क्या होगा कि अर्धगोले के साथ साथ में समतल वाला हिस्सा भी आ जाएगा। तो सोचो ये समतल वाला हिस्सा क्या है, ये ये एक वृत्त है ना, ये अगर आप इसको ऊपर से देखो तो वृत्त है। वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। तो इसमें पाई आर स्क्वायर जुड़ जाएगा और ये हो जाएगा थ्री पाई आर स्क्वायर. तो अर्धगोले का वक्र पृष्ठ टू पाई आर स्क्वायर और संपूर्ण पृष्ठ यानी कुल पृष्ठ थ्री पाई आर स्क्वायर. जहाँ तक पूरे गोले की बात है तो इसमें चाहे संपूर्ण पृष्ठ हो, चाहे जिसको हम कुल पृष्ठ भी कहते हैं, ठीक है, या फिर वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल हो या केवल पृष्ठ क्षेत्रफल हो, बात केवल यही है कि ये केवल हर बार यही होता है क्योंकि वो सेम चीज़ें हैं। आई होप आपको ये सब क्लियर हो गया होगा। और अब वन बाय वन इन क्वेश्चंस को करना शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्न त्रिज्या वाले गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो जो पहला पार्ट है, त्रिज्या दी है 10.5 सेंटीमीटर और हमें पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर. इसमें वैल्यू पुट करेंगे, पाई है बाईस बटे सात और आर इसकी त्रिज्या 10.5। अब बस थोड़ा कैलकुलेशन है, ये 1.5 हो जाएगा और ये पूरा गुणा करके आ जाएगा 1386 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, सेकंड पार्ट इसका देखो, इसमें जो त्रिज्या है ये है 5.6, इसका पृष्ठ क्षेत्रफल four pi r square, same formula हम यूज़ करेंगे यहाँ पर। पाई है बाईस बटे सात, आर है 5.6, स्क्वायर है तो हम दो बार लिख देंगे, साढ़े अठे छप्पन, ज़ीरो पॉइंट एट, सबको हम गुणा करेंगे और ये आ जाएगा three ninety four point two four centimetre square. तीसरा है थर्ड पार्ट इसका, इसमें रेडियस 14 सेंटीमीटर है तो इसका पृष्ठ क्षेत्रफल सेम फॉर्मूला यूज़ होगा, पाई है बाईस बटे सात, आर इस बार 14 है, अब ये कटेगा दो बार जाएगा और ये पूरा गुणा करके फाइनली आ जाएगा two four six four centimetre square. ठीक है, समझ आ गया पहला क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन है, निम्न व्यास वाले गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। वन बाय वन इनको करते हैं। इस बार व्यास दिए हुए हैं, ठीक है, त्रिज्या नहीं है तो मुश्किल नहीं है, बिल्कुल त्रिज्या ज्ञात कर लेंगे हम। तो फर्स्ट पार्ट में व्यास दिया है 14 सेंटीमीटर। आप जानते हैं कि त्रिज्या व्यास की आधी होती है, तो 14 अपॉन टू हो जाएगा और ये हो जाएगा 7 सेंटीमीटर। हमें पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है Four pi r square, four pi है बाईस बटे सात, आर सात सात, तो ये गुणा करेंगे और ये आ, सात से सात कटा, सात चौको अट्ठाईस, और ये इसको गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा six one six centimetre square. Second part, इसमें व्यास दिया है 21 सेंटीमीटर, तो इससे त्रिज्या निकल जाएगी, त्रिज्या व्यास की आधी होती है तो इक्कीस बटे दो सेंटीमीटर आ जाएगा। लेकिन ध्यान रखना ये अभी भाग मत देना, ठीक है, इसको ऐसे ही रखना, आसानी रहेगी कैलकुलेशन करने में। इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ये आप जानते हैं फोर पाई आर स्क्वायर होता है। पाई है बाईस बटे सात, आर है इक्कीस बटे दो, इक्कीस बटे दो, तो दो दूने चार, ये तो कटा, सात तिया इक्कीस और इक्कीस तिया तिरसठ, और इसका हम गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा one three eight six centimetre square. Third part है, इसमें व्यास दिया है 3.5 मीटर, तो इसकी त्रिज्या हो जाएगी इसकी बिल्कुल आधी, यानी 3.5 अपॉन टू मीटर, ठीक है। अभी काटना मत, ऐसे ही इसको रख छोड़ देना। पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर, तो फोर है, पाई है बाईस बटे सात, आर इसकी त्रिज्या three point five upon two into three point five upon two, चार से ये दो दो कट गए और ये हुआ ज़ीरो पॉइंट फाइव और ये कट के ये ग्यारह हो गया और ये आ जाएगा पैंतीस गुणा ग्यारह होता है thirty eight point five cent metre square answer, ठीक है। तो ये हमारे आंसर आ चुके हैं तीनों पार्ट के। क्वेश्चन नंबर थ्री है, 10 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक अर्ध गोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए और पाई हमें ये लेना है। तो देखो आपको याद होगा जब मैंने शुरू में फॉर्मूला बताया था कि जो अर्ध गोला होता है इसमें ये जो हिस्सा होता है ये तो इसका वक्र पृष्ठ है और वक्र पृष्ठ जो है ये पूरे गोले का आधा है, तो इसीलिए ये हो जाता है टू पाई आर स्क्वायर. जो ऊपर वाला हिस्सा है ये समतल है और एक वृत्त की तरह है ये, तो ये होता है पाई आर स्क्वायर. इसीलिए जब हम अर्ध गोले का, अगर मैं हम वक्र पृष्ठ की बात करें केवल, तो वो तो ये होगा, लेकिन जब कुल पृष्ठ क्षेत्रफल की बात करें तो उसमें इन दोनों को प्लस कर देंगे। तो यहाँ पर देखो सबसे पहले क्वेश्चन में जो इन्फॉर्मेशन लिखी वो लिखते हैं, तो त्रिज्या है टेन सेंटीमीटर, और हमें निकालना है कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल यहाँ पर होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. अर्ध गोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ये होता है। थ्री पाई है थ्री पॉइंट वन फोर, क्वेश्चन में ही ये लिखा है कि हमें ये यूज़ करना है। आर टेन है तो टेन का स्क्वायर यानी दस का दो बार गुणा हो जाएगा और ये हुआ सौ से गुणा करके पॉइंट हट जाएगा, तीन तीन नौ, nine forty two centimetre square. ये हमारा आंसर है। मुझे उम्मीद है कि आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी उसको समझने में। क्वेश्चन नंबर फोर है, इसमें एक गोलाकार गुब्बारा है। तो पहले तो उस वो छोटा है, उसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर है और उसमें हवा भरी तो ये बड़ा हो गया, त्रिज्या फोर्टीन सेंटीमीटर हो गई है। तो दोनों परिस्थितियों में हमें इनके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात करना है। तो पहले में मान लो इसकी त्रिज्या आर वन है जो कि है सेवन सेंटीमीटर और इसकी जो त्रिज्या है ये are to है जो कि है फोर्टीन सेंटीमीटर। तो दोनों का पृष्ठीय क्षेत्रफल हम निकालेंगे। पहले छोटे गुब्बारे का यानी हवा भरने से पहले जो गुब्बारे का पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो लिखते हैं। तो हमने इसको ए वन नाम दे दिया है कि हवा भरने से पहले यानी इस छोटे वाले गुब्बारे का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या है। तो ये four pi R one square, आप जानते हैं फॉर्मूला ये होता है, आर वन लिखा है क्योंकि अभी छोटे वाले की बात कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा four pi into seven square और ये हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। लेकिन ध्यान रखना अभी ज़्यादा कैलकुलेशन यहाँ पर मत करना, आप फ़िलहाल इतना छोड़ सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप उनपचास कर सकते हैं। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें अनुपात ज्ञात करना है और हम जानते हैं कि बाद में इस पाई ने कटना ही है, इसलिए फ़िलहाल इसको ऐसा ही रखो। अब हवा भरने के बाद गुब्बारे का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो हवा भरने के बाद गुब्बारे का पृष्ठीय क्षेत्रफल उसको ए टू मान लेते हैं और ये है four pi R two square. तो फोर पाई को हम एज इट इज़ लिखेंगे और जो are to है ये है फोर्टीन सेंटीमीटर और यहाँ पर सेंटीमीटर का स्क्वायर हो जाएगा। हमें ज्ञात करना है A one upon A two, यानी इनका अनुपात हमें ज्ञात करना है। तो भाग देंगे हम फोर पाई इंटू सेवन का स्क्वायर बटे फोर पाई इंटू फोर्टीन का स्क्वायर। तो फोर पाई से फोर पाई कटा, seven into seven upon fourteen into fourteen, सात से कटा ये दो, सात से कटा दो और ये आ जाएगा एक बटे चार। तो ये कह सकते हैं कि ए वन और जो ए टू है इसका अनुपात होगा एक अनुपात चार और ये हमारा आंसर है। ठीक है, आई होप आपको ये सोल्यूशन समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, पीतल से एक बने, पीतल से बने एक अर्ध गोलाकार कटोरे का आंतरिक व्यास ये है सोलह रुपये प्रति सौ सेंटीमीटर स्क्वायर की दर से इसके आंतरिक पृष्ठ पर कलई करने का व्यय ज्ञात कीजिए। तो एक कटोरा है अर्ध गोलाकार और इसके अंदर की तरफ हमें कलई करनी है, यानी पेंट टाइप का करना है, जैसे होता है ना अंदर की तरफ से पेंट समझ लो, पेंट करना है। तो यानी हमें इसका आंतरिक वक्र पृष्ठ की आवश्यकता है। तो यहाँ पर पहले तो क्वेश्चन में क्या इन्फॉर्मेशन दी है कि आंतरिक व्यास, पूरा व्यास दिया है, ठीक है। तो इसका जो व्यास है ये है 10.5 सेंटीमीटर। तो आंतरिक व्यास है 10.5 सेंटीमीटर, तो आंतरिक त्रिज्या हो जाएगी, तो व्यास की आधी होती है त्रिज्या, आप जानते हैं। और इसको फ़िलहाल हम ऐसे छोड़ देंगे, इसको यहाँ पर भाग नहीं देंगे, ठीक है। कैलकुलेशन इससे और मुश्किल हो जाती है। हमें ज्ञात करना है आंतरिक वक्र पृष्ठ इस अर्धगोले का। तो आंतरिक वक्र पृष्ठ आप जानते हैं कि पूरे गोले के लिए वक्र पृष्ठ होता है पाई आर स्क्वायर, और अर्ध गोले की जब बात आती है तो ये आधा हो जाता है, तो ये हो जाता है टू पाई आर स्क्वायर. अब यहाँ पे वैल्यूज पुट करते हैं, पाई है बाईस बटे सात, जो त्रिज्या है टेन पॉइंट फाइव अपॉन टू, दो बार है क्योंकि स्क्वायर है तो इसको दो बार लिख देंगे हम, और इसे कैलकुलेट करेंगे, दो से दो गया, ये दो से ये जाएगा ग्यारह, ये जाएगा वन पॉइंट फाइव, और ये पूरा कैलकुलेशन करने के बाद आ जाएगा one seventy three point two five centimetre square, ठीक है। अब जो हमें इसको अंदर से इसकी कलई करनी है, इसको एक किस्म से पेंटिंग या प्लेटिंग जिसको हम कहते हैं वो करना है, उसका रेट क्या है? सौ सेंटीमीटर स्क्वायर के लिए सोलह रुपये हमें देने पड़ते हैं। तो सौ सेंटीमीटर तो 100 सेंटीमीटर स्क्वायर पर कलई करने का जो खर्चा है वो है सोलह रुपये। अगर हम एक सेंटीमीटर स्क्वायर की बात करें तो खर्चा कितना आएगा? इसमें सौ से भाग दे देंगे इतना रुपये, और हमारे पास टोटल है कितना? 173.25 सेंटीमीटर स्क्वायर कलई करने का खर्च क्या होगा? तो ये हो जाएगा आ, ये तो हम डिवाइड कर ही सकते हैं 0.16 हो जाएगा, और ये हो जाएगा टोटल 0.16 में गुणा करेंगे हम 173.25 और ये आ जाएगा 27.72 इतना रुपये। ये हमारा आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उस गोले की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ये है। तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, यहाँ पर पहली बात तो हमें आर निकालना है और पृष्ठीय क्षेत्रफल दिया है। आप जानते हैं कि जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है इसका फॉर्मूला गोले की, पूरे गोले की बात कर रखी है यहाँ पे, तो फोर पाई आर स्क्वायर ये है वन फिफ्टी फोर। अब बस यहाँ से हमको आर निकाल देना है, तो इतना मुश्किल क्वेश्चन है नहीं ये। अच्छा, तो आर स्क्वायर करेंगे हम तो ये सात चला जाएगा ऊपर और ये आ जाएगा नीचे। अच्छा, अब ये हम भाग देंगे, ठीक है, दो से जाएगा तो ये ग्यारह और ये है सेवेंटी सेवन, सात, यानी ये हो गया है उनपचास बटे चार। तो आर जब हम निकालेंगे तो इसका वर्गमूल हो जाएगा फोर्टी नाइन का वर्गमूल होता है square root seven and four का होता है टू, यानी थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, और ये हमारा आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, चंद्रमा का व्यास पृथ्वी के व्यास का लगभग एक चौथाई है, इन दोनों के पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए। देखो, तो सबसे पहले हम ये मान लेते हैं कि जो पृथ्वी है उसका व्यास कुछ मान लेते हैं, ठीक है, माना। तो माना पृथ्वी का व्यास है डी, तो चंद्रमा का व्यास क्या होगा? इसका एक चौथाई, ये हो जाएगा एक चौथाई का मतलब डी अपॉन फोर हो जाएगा। लेकिन जो फॉर्मूले होते हैं उसमें हमें व्यास नहीं चाहिए होता है, उसमें हमें त्रिज्या चाहिए होती है। तो इसीलिए पृथ्वी की त्रिज्या तो ये हो जाएगी डी अपॉन टू। क्यों? क्योंकि त्रिज्या व्यास की आधी होती है। अगर व्यास डी है तो त्रिज्या हो जाएगी डी अपॉन टू, ठीक है। अच्छा, पृथ्वी की त्रिज्या अगर डी अपॉन टू है तो सीधे हम ज्ञात कर लेते हैं पृथ्वी का पृष्ठीय क्षेत्रफल। पृथ्वी का पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा फोर पाई आर स्क्वायर. देखो ये फॉर्मूला होता है, आर जहाँ पर त्रिज्या है तो आर की जगह पर हमें रखना है डी अपॉन टू, इसका स्क्वायर, ये हो गया है, ठीक है। अभी हम इसको फ़िलहाल चलो एक काम करते हैं, थोड़ा सा और इसको सॉल्व कर देते हैं। फोर पाई डी स्क्वायर और ये हो जाएगा फोर, ठीक है। और यहाँ पर आप चाहो तो इसको छोड़ सकते हो इतना। अब बात करते हैं चंद्रमा की। चंद्रमा की त्रिज्या क्या है? तो चंद्रमा का व्यास ये है तो त्रिज्या क्या होगी? तो व्यास इसकी आधी, तो ये चार नीचे गुणा हो जाएगा और ये आठ हो जाएगा। आप चाहो तो इसको इस तरह से भी लिख सकते हो, बात एक ही, ठीक है। ये हो जाएगा डी अपॉन एट। तो चंद्रमा का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा? फॉर्मूला वही लगाएंगे हम फोर पाई आर स्क्वायर का, और ये हो जाएगा फोर पाई आर की जगह पे डी अपॉन एट इसका स्क्वायर, तो ये हो जाएगा four pi into D square upon आठ आठ चौंसठ। तो इतना सब क्लियर हो गया। अब हम फाइनली अनुपात ज्ञात करेंगे। तो चंद्रमा के पृष्ठीय क्षेत्रफल और पृथ्वी के पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात। तो चंद्रमा और पृथ्वी के पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात, चंद्रमा का क्या है पृष्ठीय क्षेत्रफल? Four pi into D square upon sixty four. Prithvi four pi into D square upon four. Four pi से फोर पाई कैंसिल, डी स्क्वायर से डी स्क्वायर कैंसिल, ये फोर जाएगा ऊपर और ये जाएगा नीचे और ये कट के आ जाएगा चार सोलह चौको चौंसठ, एक बटे सोलह। तो ये जो अनुपात है ये एक अनुपात सोलह है और ये हमारा फाइनल आंसर है। ओके, क्वेश्चन नंबर एट है, एक अर्धगोलाकार कटोरा इतने मोटी स्टील से बना है, आंतरिक त्रिज्या ये दी है और हमें बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। देखो ये क्वेश्चन क्या है मैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पर आप अपने सामने देख सकते हैं ये एक अर्धगोलाकार कटोरा है, लेकिन ये एक अच्छी खासी मोटी स्टील से बना हुआ है। ये कटोरा अंदर की तरफ इसकी आंतरिक त्रिज्या ये है ठीक है, ये जो अंदर वाली साइड है और ये इसकी बाहरी त्रिज्या है। तो आंतरिक त्रिज्या और बाहरी त्रिज्या, और ये इसकी मोटाई है यहाँ से यहाँ तक ये। अब आप समझ गए होंगे कि हमको यहाँ पर करना क्या है। पहली बात तो इसकी आंतरिक त्रिज्या क्या है, ये है फाइव सेंटीमीटर, लेकिन हमें निकालना है बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसकी बाहरी त्रिज्या निकालेंगे। तो कटोरे की बाहरी त्रिज्या, इसके लिए क्या करेंगे, जो आंतरिक त्रिज्या है, सोचो क्या कैसे हम निकालेंगे। तो जो आंतरिक त्रिज्या है, ठीक है, आप मैं ऊपर ऊपर वाला आपको सीन इस तरह से दिखाता हूँ कि ऊपर से को अगर कोई इस कटोरे को देख रहा है तो वो इस तरह से देखेगा कटोरे को, और यहाँ पर ये कटोरे की आंतरिक त्रिज्या है और ये कटोरे की बाहरी त्रिज्या है। तो अगर आंतरिक त्रिज्या में हम इसकी चौड़ाई, जो इसकी मोटाई है, ये प्लस कर देंगे तो बाहरी त्रिज्या आ जाएगी ना, तो वही हमें करना है। तो इसके लिए हमें जो इसकी मोटाई है 0.25 सेंटीमीटर, ये प्लस कर देंगे और ये आ जाएगा 5.25 सेंटीमीटर। तो अब ये त्रिज्या आ चुकी है, तो हम ज्ञात करेंगे इसका बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो कटोरे का बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, तो ध्यान रखना ये एक अर्ध गोला है ये, और यहाँ पे पूरे गोले का क्या होता है फोर पाई आर स्क्वायर, अर्ध गोले में क्या होता है ये टू हो जाता है। तो टू इंटू पाई है बाईस बटे सात, आर है फाइव पॉइंट टू फाइव, अब क्योंकि ये स्क्वायर है तो दो बार हो जाएगा, और ये पूरा जो कैलकुलेशन है उसके बाद हमारा जो फाइनल आंसर है वो आएगा one seventy three point two five centimetre square. ठीक है, यहाँ पर आप अपने सामने ये फिगर देख सकते हैं। एक बेलन है जिसके अंदर एक गोले को इस तरह से रखा है कि ये पूरा फिट होता है, और जो जो ये बेलन है ये बिल्कुल भी बड़ा नहीं है, ये इतना ही बड़ा है जिससे कि ये पूरा गोला फिट हो जाए। तो यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो ये हैं कि गोले की जो त्रिज्या है वो है आर। तो आप जानते हैं त्रिज्या हर तरफ एक जैसी होती है, ये भी आर है, ऊपर की तरफ जाएंगे तो ये भी आर ही होगी, है ना। तो गोले की त्रिज्या तो आर है, लेकिन अगर हम बेलन की बात करें तो बेलन की जो त्रिज्या है ये हो जाएगी, ये भी आर है, और बेलन की अगर हम ऊंचाई की बात करें तो ये आर ये है और आर ये है, तो ये टू आर हो जाएगी। बस सारी इन्फॉर्मेशन हमारे पास है, तो करना शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को। तो सबसे पहले हमें गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है।
गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ये होगा फोर पाई आर स्क्वायर, ये होता है, और कोई हमें ऐसा वैल्यू वगैरह पुट नहीं करनी है, बस ये है, क्योंकि त्रिज्या आर दी है तो यही हो जाएगा। बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा? तो ये होता है टू पाई आर एच, ठीक है, ये होता है फॉर्मूला। यहाँ पे हम एच की वैल्यू को पुट करेंगे, तो चूंकि एच इज इक्वल टू है आर प्लस आर यानी टू आर, इसीलिए ये हो जाएगा टू पाई आर और एच की जगह पे हम लिखेंगे टू आर, तो ये मल्टीप्लाई करके आ जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. ठीक है, देखो आप नोटिस कर रहे होंगे दोनों एक जैसे आ रहे हैं। अब ये हो गया, ये हो गया। थर्ड पार्ट में हमें दोनों का अनुपात ज्ञात करना है, तो जो थर्ड पार्ट है एक और दो में प्राप्त क्षेत्रफलों का अनुपात, ये हो जाएगा। तो एक में हमें मिला था क्या, फोर पाई आर स्क्वायर, और दूसरे में भी फोर पाई आर स्क्वायर, तो ये कट के वन अपॉन वन आ गया, यानी अनुपात है एक अनुपात एक। ओके, और इसी के साथ ये प्रश्नावली समाप्त होती है। कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछना, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, टेक केयर।